Hello everyone, welcome to my channel taste the best by Gull Naaz kitchen. आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ sweet and sour cucumber salad. ये बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। Sweet and sour cucumber salad बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, सबसे पहले हम लेंगे तीन medium size के खीरे। सबसे पहले हम इसके किनारे को काट लेंगे और इसे रब करेंगे। आप देखेंगे कि एक वाइट फोम की तरह आ जाएगा। इससे ये होगा कि खीरे की कड़वाहट दूर हो जाएगी। अब हम इसे हल्का सा स्लाइस कर लेंगे। उसी तरह हम दूसरे एज को भी इस तरह से कट कर लेंगे और इसे रब करेंगे। आप देखेंगे कि एक वाइट फोम सा आ गया है। ये खीरे की इम्प्योरिटी रहेगी बेसिकली। इसे हम काट कर खीरे को वॉश कर लेंगे। अब हम खीरे को किनारों पर इस तरह से वी शेप के कट्स लगाते जाएंगे। ध्यान रहे इसे ज़्यादा डीप ना काटे वरना इसका शेप ख़राब हो जाएगा। अब हम इसमें तीन से चार कट्स लगाएंगे ताकि इसमें एक फ्लावर शेप आ जाए इस तरह से। अब हम इसे स्लाइस कर लेंगे। ये देखिए ये फूल के आकार में आ गया है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप कोई भी शेप में इसे काट सकते हैं। ये प्रेजेंटेशन के लिए मैंने इस तरह से इसे काटा है। ये देखिए सारे खीरों को हमने कट कर लिया है फ्लावर शेप में। अब हम इसकी सीजनिंग तैयार करते हैं। सीजनिंग तैयार करने के लिए हम लेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल, इसे हमने रोस्ट कर लिया है, ड्राई रोस्ट किया है। वन टेबलस्पून शक्कर ऐड कर देंगे। वन बाई फोर टी स्पून नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार यूज़ कर सकते हैं। One teaspoon apple cider vinegar add कर देते हैं। One by four teaspoon red chilli flakes add कर देंगे हम इसमें और दो tablespoon fresh orange juice add कर देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टैंगी फ्लेवर आ जाएगा। अब हम ऐड करेंगे आधा टीस्पून sesame oil यानी कि तिल का तेल। आप olive oil भी ऐड कर सकते हैं। इस सीजनिंग को हम करेंगे मिक्स। जब ये सीजनिंग अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, इसमें हम ऐड करेंगे एक medium size का thinly slice प्याज। प्याज को हमने पानी से वॉश कर लिया है। पानी को ड्रेन कर कर आप इसमें शामिल कर लें। ठीक उसी तरह हाफ कप मैंने हरे पत्ते की प्याज ली है, इसे हमने चॉप कर लिया है। इसे भी अच्छे से हमने पानी से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें खीरा ऐड कर देंगे। इसे करेंगे हम मिक्स। मिक्स कर कर हम इसे फ्रिज में तीन से चार घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि सारी सीजनिंग इसमें अच्छे से रच बस जाए। ये देखिए बहुत ही tasty, delicious, crunchy sweet and sour cucumber salad तैयार हो चुका है। ये बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आप में से किस किस को ये रेसिपी पसंद आई है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share कीजिए। Thank you for watching.